नमस्कार दोस्तों, तो लीजिए हाजिर हूँ आपके सामने एक और नए वीडियो के साथ। और इस वीडियो को बनाने का पर्पज़ यही है कि बहुत सारी क्वेरीज आई और बहुत लोगों ने फ़ोन किए कि हम लोगों ने Film Direction का कोर्स कर लिया है और अब हमें समझ नहीं आ रहा है कि आखिर करें क्या। तो आपके अंदर का ये जो सवाल है उसका जवाब देने के लिए आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ। आप लोगों ने किसी भी अच्छे film school से Film Direction का कोर्स कर लिया है, फिल्म बनाते हैं आप, शॉर्ट films बनाई हैं, डिप्लोमा films बनाई हैं या ग्रेजुएट फिल्म बनाई है आपने, और अब आप मार्केट में आ चुके हैं और अब आप कंफ्यूज हो रहे हैं। तो उस कन्फ्यूज़न को आज दूर करते हैं। तो Film Direction का कोर्स जैसा कि आप लोगों ने अपने इंस्टीट्यूट से आ, सीखा, फिल्म बनाना, फिल्म निर्माण करना, आपको पता ही चल गया होगा कि फिल्म डायरेक्टर जो होता है वो कैप्टन ऑफ शिप आपके टीचर्स ने बताया हुआ कि होता है। आप एक छोटे से आइडिया को पूरा उकेर के बना के स्टोरी बनाते हैं, स्टोरी से स्क्रीन प्ले बनाते हैं, स्क्रीन प्ले को फिर आप उसे एक फिल्म पे लेके आ जाते हैं। अब उसके बाद उस फिल्म को आप यूट्यूब पे ले आते हैं, यही किए ना, एक शॉर्ट फिल्म को film festivals में भेज देते हैं, और अगर आपने उस फिल्म को कहीं सेलेक्ट हो गई तो फिर उसके आगे <clears throat> की जर्नी आपकी शुरू हो जाती है। वहाँ के बाद अब क्या करें, दूसरी फिल्म कैसे बनानी है, तो मैं आपको बता देता हूँ Film Direction में क्या-क्या चीज़ें आप कर सकते हैं। Film Direction, जब आपने Film Direction का कोर्स कर लिया तो सबसे पहली खिड़की जो खुलती है वो खुलती है आपकी फिल्म इंडस्ट्री के। तो फिल्म इंडस्ट्री में आपको जैसे कि पता ही है कि हमारे यहाँ पर रीजनल फिल्म इंडस्ट्रीज़ भी हैं और हिंदी फिल्म इंडस्ट्री यानी कि मुंबई फिल्म इंडस्ट्री, जिसे हम इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के नाम से जानते हैं, जिसे हम प्यार से बॉलीवुड कहते हैं। तो इधर पे हो गई आपकी Bhojpuri film industry, Bengali film industry Kolkata में है, फिर उधर मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, वहाँ पर फिल्म इंडस्ट्री है। नीचे आ जाइए तो रायपुर में है, छत्तीसगढ़ में फिल्म इंडस्ट्री है। इधर आ जाइए तो राजस्थानी फिल्म, फिल्म इंडस्ट्री है, गुजराती फिल्म इंडस्ट्री है, तमिल, तेलुगु, मलयालम, तमाम भाषाओं की अपनी अपनी फिल्म इंडस्ट्री है। हरियाणवी फिल्म इंडस्ट्री जो अभी धीरे धीरे फिर दोबारा डेवलप हो रही है, एक टाइम था उस काफ़ी हिट थी। तो ये तो आपके दरवाजे हैं। चूँकि आप फिल्म डायरेक्टर हैं तो लैंग्वेज मैटर नहीं करती है, आपको अपना काम आना चाहिए बस, आपको अपनी कहानी को उकेरना आना चाहिए बस।
यही इतना ही है। तो आप सबसे पहले बन सकते हैं असिस्टेंट डायरेक्टर, क्योंकि आपने वो सब चीज़ सीखी है अपने इंस्टीट्यूट में जो कि एक फिल्म डायरेक्टर के लिए ज़रूरत होती है। आपको कंटिन्यूटी शीट में फिल करना आता है, आपको कॉस्ट्यूम्स को ध्यान देना आता है, आपको शॉर्ट डिवीज़न करना आता है, आपको रेकी करना मतलब लोकेशन हंटिंग करना आता है। ये सारे काम असिस्टेंट डायरेक्टर के होते हैं। तो असिस्टेंट डायरेक्टर की खिड़की सबसे पहले आपके लिए खुली हुई है। आज आप इंस्टीट्यूट से कोई भी कोर्स ख़त्म करते हैं, अपना काम लेके आप किसी भी प्रोडक्शन हाउस में चले जाइए, आपको तुरंत काम मिल जाएगा। तो पहला हुआ असिस्टेंट डायरेक्शन या असिस्टेंट डायरेक्टर। दूसरा हुआ कि जब आप नहीं करना चाहते असिस्टेंट डायरेक्टर का काम, असिस्ट नहीं करना चाहते, पर मैं आपको ये बोलूँगा कि अगर आपको इंडस्ट्री में काम करना है तो आप असिस्टेंट डायरेक्टर बने, क्योंकि अगर आपको समुद्र में कूदना है तो समुद्र में कूदने से पहले कितनी गहराई है ये तो चेक करेंगे ना, तो वो आपको असिस्टेंट डायरेक्टर के रूप में रह के पता चल जाता है। आपको बहुत सारी चीज़ें असिस्टेंट डायरेक्टर के रूप में पता चलती हैं कि किस तरह से एक डायरेक्टर डील करता है अपनी स्टोरी को अपने एक्टर के साथ और अपने सिनेमेटोग्राफर के साथ, अपने क्रू को कैसे हैंडल करता है, अपने प्रोड्यूसर्स को कैसे हैंडल करता है और फिर अपनी फिल्म को एग्जिबिट या डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ कैसे बेचने की कोशिश करता है। तो ये सारी चीज़ें एज ए असिस्टेंट डायरेक्टर होते हुए आपको इस जर्नी को आप देख सकते हैं और अपने आप को अपने, जब आप फिल्म डायरेक्टर डेफिनेटली आप चाहते ही हैं कि मैं एक इंडिपेंडेंट filmmaker बनूं इस कोर्स करने के बाद, तो वो जर्नी में आपका जो ये असिस्टेंट डायरेक्टर वाला पार्ट है ना, ये आपको उस जर्नी तक पहुंचाने में कामयाब करता है। ऐसे कई फिल्म मेकर्स हैं जो इस वक्त काफ़ी बड़ी-बड़ी फिल्में बना रहे हैं और जो असिस्टेंट डायरेक्टर हुआ करते थे। ठीक है, पठान के डायरेक्टर उनमें से एक हैं। अब दूसरा जो है वो है एड filmmaking का। एड filmmaking जैसा कि आपको मालूम है वो बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन की होती है, थर्टी सेकेंड्स की, फोर्टी फाइव सेकेंड्स की, वन मिनट की, max to max two minutes की होती है। वो एक आयाम है। उसमें भी आप चाहें तो डायरेक्टली जा सकते हैं क्योंकि आपको अपनी स्किल्स पता हैं, आपको स्क्रिप्ट लिखनी आती है एड की, और आप अगर कहीं भी नहीं अपने ही शहर में हैं तो आपको मालूम है छोटे-छोटे अगर प्रोडक्ट भी हैं तो उन्हें बेचने के लिए ऐड की ज़रूरत पड़ती है। आज हर बंदा अपनी हर चीज़ के ऐड कर रहा है, यहाँ तक कि पॉलिटिकल पार्टीज़ भी और जो आपके जो पार्षद वगैरह होते हैं उनको भी ऐड की ज़रूरत पड़ती है। तो एक वो आपके लिए आयाम है, एक खिड़की है जहाँ पे कि आप अपना काम शुरू कर सकते हैं।
तीसरा आता है डॉक्यूमेंट्री filmmaking का। डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स के लिए आपको गवर्नमेंट से एड मिलती है, जो छोटी छोटी फ़िल्मों के लिए आप पूछते रहते हैं। बहुत से एन होते हैं जिन्हें कि डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर्स चाहिए होते हैं, जो उनकी रिपोर्ट्स तैयार करते हैं, जिन्हें डॉक्यूमेंट्स फिल्म डॉक्यूमेंट्स करना होता है उनको, जो उन्होंने काम किए हैं उसके लिए उन्हें फिल्म मेकर्स चाहिए होते हैं जो उन्हें फिल्म बना के दे दें। वो चार से पाँच मिनट और पाँच से दस मिनट और दस से पंद्रह मिनट के ड्यूरेशन की होती है। वो एक काम है जो आप इसके बाद कर सकते हैं। चौथा जो आपका फाइनल है, जो कि इंडिपेंडेंट filmmaking का। तो इंडिपेंडेंट filmmaker बनने के लिए दो तीन तरीके हैं जो मैं आपको बताता हूँ। एक तो तरीका ये है कि आप अपनी स्टोरी के लिए या अपनी फिल्म के लिए एक प्रोड्यूसर ढूंढें। सबसे पहला काम तो यही है। अब वो प्रोड्यूसर किस रूप में होगा? एक वो जो कि प्रोडक्शन हाउस चल रहा है, जिसी का अपना किसी प्रोडक्शन हाउस में गए, अपनी स्टोरी को पिच किए और उन्होंने आपकी स्टोरी को पसंद किया। अच्छा, वो आप में क्या क्या क्वालिटी देखेंगे? सबसे पहली बात तो ये देखेंगे कि आप उस फिल्म को सही तरीके से जस्टिफाई कर पाएंगे, मतलब आप उस फिल्म को जैसा बनाना चाहते हैं वैसा बना लेंगे, अपने क्रू को हैंडल कर लेंगे, उस फिल्म को एंड तक पहुंचा देंगे। तो आपका विश्वास वहाँ पे देखा जाता है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है उस स्टोरी के प्रति वो देखा जाता है। लेकिन अगर आप सीधे ही इंस्टीट्यूट से निकलने के बाद इंडिपेंडेंट filmmaker बनना चाहते हैं तो उसके लिए बेटर ये रहेगा कि आप पहले अपनी शॉर्ट फिल्म्स बनाएं और उनमें अपने आप को तराशें, उस चीज़ को, अपनी स्किल को और बढ़ाएं। वो उसके लिए आपके पास यूट्यूब है ही है, जहां आप अपनी फिल्म्स को प्रेजेंट करते हैं। film festivals के दरवाजे आपके लिए खुले हुए हैं। फ्री वे डॉट कॉम मैं आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि जहां आप अपनी फिल्में आप भेज सकते हैं, film festivals में भेज सकते हैं। वहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आपकी कोई भी फिल्म film festivals में सेलेक्ट हो जाती है तो बहुत सारे film festivals ऐसे हैं जो कि आपकी सेकंड फिल्म के लिए आपको पैसा देते हैं, जिसमें कि आप बनाते हैं। एक तो ये तरीका हुआ। दूसरा ये हुआ कि आपने किसी प्रोडक्शन कंपनी के साथ अप्रोच जो किया था, उसके बाद अगर नहीं मिला कोई प्रोड्यूसर, तो अब आपके पास क्या दरवाजे खुले हैं? आपके पास दरवाजे खुले हैं एनएफडीसी के। एनएफडीसी एक गवर्नमेंट बॉडी है जहाँ पे कि आप अपनी फिल्म को पिच करते हैं और वहाँ पर अपनी फिल्म को भेजते हैं। उनकी कुछ टाइम लिमिट होती है कि इस दौरान इस समय वो एंट्रीज़ होती हैं और उनके कुछ टॉपिक्स होते हैं कि जिस पे वो अपनी फिल्म्स को या जो टॉपिक्स पे फिल्म मांगते हैं। एक वहाँ है जहाँ पे कि आप अप्लाई कर सकते हैं और अपनी फिल्म को वहाँ पिच कर सकते हैं। तीसरा है जब इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल गोवा में जो होता है, वहाँ पर एक हमारा फोरम है जहाँ पे कि आप अपनी फिल्म के अपनी अपनी स्क्रिप्ट को पिच कर सकते हैं। मान लीजिए आपको किसी ने कुछ फंड आप अपना लगाना चाहते हैं या कोई आपका फ्रेंड है या कोई प्रोड्यूसर है, लेकिन आपकी जो फिल्म है उसका बजट कुछ ज़्यादा है, तो वहाँ पे आप अपनी फिल्म को पिच कर सकते हैं। वहाँ से आपको इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट फिल्म बनाने का मौका मिल सकता है। दूसरा, आप अगर गूगल करेंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे देश हैं जो कि कोलैबोरेट करके फ़िल्में बनाते हैं। ईरान में हैं और यूरोपियन कंट्रीज़ में हैं, तो वो आपको मौका देते हैं पहली फ़िल्म बनाने का। इंडिपेंडेंट filmmaker बनने का एक और आयाम है जहाँ पे कि आप अपनी फ़िल्मों को आप पिच कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, वो है O T T. O T T platforms हमारे पास इतने सारे हैं जहाँ पे कि आप अपनी फ़िल्मों को दिखा सकते हैं, अपने कंटेंट को पिच करके अपनी फ़िल्में बनाकर उन्हें दिखा सकते हैं। जिनमें कि अगर आप रीजनल सिनेमा में आना चाहते हैं, रीजनल films बनाना चाहते हैं, तो उनमें स्टेज ऐप करके एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे कि आप अपनी फ़िल्में बना सकते हैं। वो आपकी फ़िल्म को बनाने का पैसा भी देते हैं, जिससे कि आप अपनी फ़िल्म को वहाँ प्रेजेंट कर सकते हैं। वैसे ज़ी फाइव है, अमेज़न प्राइम है, हॉटस्टार है और बहुत सारे हैं। होइचे है जो कि बंगाली फिल्म फिल्म्स के लिए है और बंगाली कंटेंट के लिए है। तो वो एक आयाम है जहाँ पे कि आप एक्सप्लोर कर सकते हैं इसको as a independent film maker. फिर भी अगर आपके मन में, मैंने लगभग सारी क्वेरीज आपकी इस वीडियो में दे दी हैं, लेकिन अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं या कोई भी आपके मन में सवाल है जिसके कि आप कंफ्यूज हो रहे हैं, तो नीचे मेरे नंबर दिए हुए हैं और वेबसाइट है और कमेंट्स में आप लिख सकते हैं, मैं वहाँ आपके आंसर्स दे दूँगा। फिर मुलाकात होगी आपको एक नए वीडियो के साथ। मैं फिर आता रहूँगा। Thank you.